हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं आशा करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे और स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल Plastics hindi में। और हम लोग आज बात करेंगे Clamping system के बारे में, उसके टाइप्स के बारे में, उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में। Clamping system होता क्या है? तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि क्लैंपिंग यूनिट का हार्ट्स बोला जाता है Clamping system को, जिसका फंक्शन होता है मोल्ड को ओपन करना, मोल्ड को क्लोज करना और जब मोल्ड में मटेरियल्स इंजेक्ट कर रहा हो उस दौरान मोल्ड को क्लोज करके रखना। और इस समय हमेशा हम लोग ध्यान देते हैं कि क्लैंपिंग प्रेशर हमेशा इंजेक्शन प्रेशर से ज़्यादा होना चाहिए ताकि मोल्ड इंजेक्शन के दौरान खुले ना। तो ये फोटो के माध्यम से आप लोग देख सकते हैं कि मोल्ड ओपनिंग के समय कैसा दिखता है और मोल्ड क्लोज के समय किस तरीके से दिखता है। अब हम लोग बात करेंगे Clamping system के टाइप्स के बारे में। तो ये मुख्यतः पांच टाइप्स के होते हैं: manual clamping, toggle clamping, hydraulic clamping, hydromechanical clamping और Tie bar less Clamping. तो ये क्लैंपिंग के टाइप्स हैं और हम लोग आगे अब स्टडी करेंगे कि Manual Clamping होता क्या है। जैसा कि नाम से प्रतीत होता है कि मोल्ड को क्लैंपिंग मैनुअली किया जाता है और इसका उपयोग न्यूमेटिक इंजेक्शन मोल्डिंग या हैंड इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन के लिए किया जाता है। इसमें क्लैंपिंग फोर्स ऑपरेटर के स्किल्स के ऊपर डिपेंड करता है कि कितने अच्छे से क्लैंपिंग हैंडल के द्वारा प्रॉपर क्लैंपिंग कर रहा है। और इसमें हम लोग क्लैंपिंग फोर्स नहीं माप सकते और इस तस्वीर के माध्यम से हम लोग देख पा रहे हैं कि Manual Clamping कैसा दिखता है। अब हम लोग आगे बात करेंगे Toggle type Clamping के बारे में। तो Toggle type Clamping एक मैकेनिकल क्लैंपिंग होता है जिसमें बहुत सारे मैकेनिकल पार्ट होते हैं। इसमें दो दो बार होते हैं जो कि एक स्टेशनरी प्लेटन और दूसरा मूविंग प्लेटन से जुड़ा होता है और दोनों का एंड पाइवट से जुड़ा होता है। इसमें जब मोल्ड ओपन होते हैं तो ये बार पूरा स्ट्रेट हो जाता है और जब मोल्ड क्लोज होते हैं तो ये वी शेप का बनाता है। तो ये Toggle type Clamping है और हम लोग अब फोटो के माध्यम से देख पा रहे हैं कि स्टेशनरी प्लेटन और मूविंग प्लेटन के बीच में Clamping system लगा हुआ है जिसमें दो बार हैं और एक पाइवट से जुड़ा हुआ है जिसके पीछे पिस्टन है और इससे ऑपरेट होते हैं। अब हम लोग आगे चर्चा करेंगे इसके एडवांटेज के बारे में। तो फर्स्ट इज ये लो कॉस्ट का होता है, सेकंड is lower horse power की ज़रूरत पड़ती है, थर्ड ये पॉजिटिव टाइप की क्लैंपिंग देता है, फोर्थ कांस्टेंट मोल्ड स्टॉक देता है, वेरी नहीं करता है। अब इसका डिसएडवांटेज देखेंगे। फर्स्ट है कि डायरेक्टली इसको क्लैंपिंग फोर्स रीड आउट नहीं कर सकते, सेकंड क्लैंपिंग करना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, थर्ड लिमिटेड स्टॉक है, फोर्थ मोल्ड सेटअप करने में थोड़ा ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है, फिफ्थ क्लैंपिंग फोर्स को एडजस्ट करने में भी डिफ़िकल्टी होती है और लास्ट है इसका मेंटेनेंस हाई होता है।
अब हम लोग आगे चर्चा करेंगे हाइड्रोलिक क्लैंपिंग के बारे में। तो हाइड्रोलिक क्लैंपिंग ये हाइड्रोलिक सिलेंडर के द्वारा ऑपरेट होता है। इसमें हाइड्रोलिक system का रैम मूविंग प्लेटन के पीछे लगा होता है और हाइड्रोलिक सिलेंडर में दो हाफ होते हैं, इनलेट और आउटलेट। तो जब ऑयल इनलेट के द्वारा आगे जाता है तो मोल्ड क्लोज हो जाते हैं और जब आउटलेट के द्वारा बाहर आता है ऑयल तो मोल्ड ओपन होते हैं। तो ये इस प्रिंसिपल पे काम करते हैं और ये इस तरीक़े से दिखता है, जैसा कि फ़ोटो के माध्यम से आप लोग देख पा रहे हैं कि मूविंग प्लेटन के पीछे हाइड्रोलिक रैम है जो कि उसके पीछे हाइड्रोलिक system से जुड़ा हुआ है और इसके द्वारा हम लोग हाइड्रोलिक system ऑपरेट करते हैं। अब इसके एडवांटेज के बारे में बात करते हैं तो फर्स्ट है कि इसका क्लैंपिंग स्पीड किसी भी पॉइंट पे आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। सेकेंड है इसको डायरेक्ट रीड आउट कर सकते हैं क्लैंपिंग फोर्स। थर्ड है एडजस्टमेंट करने में क्लैंपिंग फोर्स आसानी होती है। फोर्थ है अनलिमिटेड स्टॉक है इसके पास। फिफ्थ है मोल्ड सेटअप आसानी से कर सकते हैं। और लास्ट है लो मेंटेनेंस का होता है। और इसके डिसएडवांटेज है हायर हॉर्स पावर की ज़रूरत पड़ती है, सेकेंड नॉन पॉजिटिव क्लैंपिंग है, थर्ड हायर कॉस्ट का होता है, फोर्थ मोल्ड हाइट से स्टॉक वेरी करता है। अब हम लोग आगे बात करेंगे हाइड्रोमैकेनिकल Clamping system के बारे में। तो ये कॉम्बिनेशन होता है हाइड्रोलिक एंड टूगल क्लैंपिंग का और इसमें बहुत सारे मैकेनिकल पार्ट्स लगे होते हैं जो कि हाइड्रोलिक रैम के द्वारा ऑपरेट किया जाता है। तो ये इसका उपयोग वहाँ पे किया जाता है जहाँ पे हायर क्लैंपिंग फोर्स की ज़रूरत पड़ती है या फिर इसका प्लेटन मूवमेंट बहुत ही ज़्यादा होना चाहिए, वहाँ पे हम इसका यूज करते हैं। और ये ब्लॉक एंड लॉक system पे काम करता है। तो ब्लॉक एंड लॉक system को हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि गार्डन में अगर हम लोग पानी देते हैं तो अगर उस पाइप का क्रॉस सेक्शन एरिया कम कर देते हैं, मतलब कि अगर हम पाइप को थोड़ा सा दबाते हैं तो पानी बहुत दूर तक जाता है, मतलब कि अगर हम लोग उसको ब्लॉक करेंगे तो पाइप का क्रॉस सेक्शन एरिया कम हो जाता है, जिसके कारण से इसका मूवमेंट बढ़ जाता है। तो इसी system पे ये system काम करता है और ये तस्वीर के माध्यम से आप लोग देख पा रहे हैं कि ये किस तरीक़ा से दिखता है। अब हम लोग आगे बात करते हैं Tie bar less Clamping के बारे में। तो Tie bar less Clamping एक हाइड्रोलिक क्लैंपिंग टाइप का ही होता है, लेकिन इसमें टाई बार नहीं होते हैं और यह एक इसका प्लेटन रेल system पे काम करता है। और इसका मेन एडवांटेज है कि प्लेटन साइज़ का कोई लिमिटेशन नहीं है और इस मशीन में मोल्ड लोडिंग और अनलोडिंग करना आसान हो जाता है। और जब मशीन मैनुअली चल रहा हो उस दौरान प्रोडक्ट को इजेक्ट करने में या रोबोटिक आर्म के मूवमेंट करने या एडजस्ट करने में बहुत ही आसानी होती है। अब हम लोग इस तस्वीर के माध्यम से देखेंगे कि बिना टाई बार का इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन कैसे दिखता है।
अब हम इसके एडवांटेज के बारे में देखेंगे। तो फर्स्ट है कि मोल्ड माउंटिंग एरिया बहुत ही बड़ा होता है। सेकंड है कि लार्जर स्टॉक इसमें हम लगा सकते हैं। थर्ड है कि मशीन का फुल कैपेसिटी हम लोग यूटिलाइज कर सकते हैं। फोर्थ है छोटे मशीन बड़े प्रोडक्ट बना सकते हैं। फिफ्थ है फ्लोर स्पेस बचा सकते हैं। सिक्स है इलेक्ट्रिकल एनर्जी बचा सकते हैं। सेवेंथ है मशीन फ्लेक्सिबल होता है मॉडिफिकेशन के लिए। सेवेंथ है easy to access to mould cavity. Eight है रोबोटिक आर्म का मूवमेंट बहुत आसानी से कर सकते हैं। नाइन्थ है लोअर लुब्रिकेशन की जरूरत पड़ती है। टेंथ है मोल्ड का प्लेट आसानी से रिमूव कर सकते हैं। और लास्ट है ग्रेटर स्टेबिलिटी देता है। तो आज के वीडियो में इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।